दोस्तों, आज आप सुनने वाले हैं शर्लक होम्स सीरीज की अगली कहानी, जिसका नाम है the adventure of the lion's mane. कहानी शुरू करने से पहले वही पुरानी बोरिंग घिसी पिटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, इस कहानी के बारे में दो खास बातें हैं। पहली बात तो ये कि ये कहानी अभी तक हिंदी में पूरे इंटरनेट या यूट्यूब पर कहीं भी अवेलेबल नहीं है। पहली बार इसे मैं आपके सामने हिंदी में पेश कर रही हूँ, तो अपना ज़्यादा से ज़्यादा प्यार इस पर ज़रूर लौटाएं। और दूसरी खास बात ये है कि ये उन गिनी चुनी कहानियों में से है जिनको वॉटसन के पर्सपेक्टिव से नहीं लिखा गया है। सर डॉयल के पूरे कलेक्शन में सिर्फ दो ही कहानियां ऐसी हैं जिनको होम्स के पर्सपेक्टिव से लिखा गया है और ये उन्हीं कहानियों में से दूसरी है। यानी कि इसको सुनाने वाला डॉक्टर वॉटसन नहीं, खुद होम्स है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी the adventure of the lion's mane Hindi में। ये अजीब बात है कि इतनी जटिल और असामान्य प्रॉब्लम मेरे रिटायर होने के बाद मेरे सामने आई। ये तब हुआ जब मैं ससेक्स में अपने छोटे से घर में रह रहा था और प्रकृति से घिरे शांतिपूर्ण जीवन का आनंद ले रहा था। इस दौरान मेरी मेरे दोस्त वॉटसन से बहुत कम ही मुलाकातें हुईं क्योंकि वो किसी दूसरी जगह चला गया था। अब मुझे अपना कहानीकार खुद बनना था। काश अगर वो मेरे साथ होता तो इस अजीबोगरीब और विश्वास न करने लायक घटना से उसे काफी फायदा होता। इसे सुलझाने में मेरी आखिरी सफलता में वो भी अपना रोल निभा सकता था। लेकिन मैं कहानी को अपने सरल तरीके से बताने की कोशिश करूंगा, जिसमें मैं शेर के सिर के बालों के रहस्य को उजागर करने के लिए उठाए मेरे हर कदम का पूरी सटीकता से वर्णन करूंगा। मेरा घर ग्रामीण इलाके के दक्षिणी किनारे पर है। यहाँ से इंग्लिश चैनल का बड़ा ही शानदार नज़ारा दिखाई देता है। यहाँ पर समुद्र तट ऊंची चौक की चट्टानों से बना है और नीचे समुद्र तट तक सिर्फ एक घुमावदार, खड़ा और फिसलन भरा रास्ता है। ज्वार भाटा ऊंचा होने पर भी वहां करीब सौ गज का इलाका कंकड़ पत्थर और समुद्र तट का ही होता है। यहाँ पर कई प्राकृतिक मोड़ और तालाब हैं जो तैरने के लिए काफी अच्छी जगहें बनाते हैं। मजे की बात यह है कि हर एक ज्वार के साथ उनकी शेप बदल जाती है। ये अनोखा समुद्र तट दोनों दिशाओं में कई मीलों तक चलता है, सिवाय छोटी गुफा और फुलवर्थ गांव के, जो इस समुद्र तट को बीच में बाधित कर देते हैं। मेरा घर यहाँ एकदम अलग थलग है। मैं यहाँ अपनी एक बूढ़ी नौकरानी और अपनी मधुमक्खियों के साथ रहता हूँ और पूरी प्रॉपर्टी की देखभाल हम ही दोनों करते हैं। यहाँ से करीब आधा मील दूर हैरोल्ड स्टैकहर्स्ट का एक फेमस कोचिंग इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है द गेबल्स। ये काफ़ी बड़ी जगह है जहाँ पर कई जवान लोग अलग अलग करियर्स के लिए तैयारी कर रहे हैं और वहाँ पर कई टीचर्स भी रहते हैं। अपने यूनिवर्सिटी में पढ़ने के दिनों के दौरान स्टैकहर्स्ट खुद एक प्रसिद्ध सेलर थे और वो कई क्षेत्रों के जानकार भी थे। जब से मैं यहाँ बीच पर आया हूँ, हम दोनों दोस्तों की तरह से रह रहे हैं। स्टैकहर्स्ट उन कुछ लोगों में से है जिनसे मैं यहाँ बिना किसी बुलावे के मिल सकता हूँ या उसके घर आ जा सकता हूँ। जुलाई 1907 के अंत में इंग्लिश चैनल पर तेज तूफान चल रहा था। उसके कारण बड़ी बड़ी लहरें चट्टानों से टकराती रहती थीं और ज्वार पलटने पर वहां एक बड़ा सा लैगून बन गया था। एक दिन सुबह जब हवा शांत हो गई और नेचर में सब कुछ ताज़ा और साफ सुथरा सा लग रहा था, तो वो दिन इतना प्यारा था कि मैं सारे काम धाम छोड़कर बीच पर टहलने जाने से खुद को रोक नहीं पाया। अद्भुत मौसम की ताजगी का आनंद लेने के लिए मैं नाश्ते से पहले ही टहलने निकल गया। मैं उस चट्टानी रास्ते पर जा रहा था जो समुद्र तट तक नीचे जाने के लिए एक खड़े रास्ते की तरफ जाता था। जब मैं चल रहा था तो मैंने अपने पीछे किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनी। मुड़कर देखा तो पाया कि वो हैरोल्ड स्टैकहर्स्ट था। खुशी से हाथ हिलाकर वो मेरा स्वागत कर रहा था। कितनी अच्छी सुबह है मिस्टर होम्स, है ना? ऐसा मौसम देखकर मैं बाहर निकलने से खुद को रोक नहीं पाया और इसीलिए आपसे मिलने के लिए दौड़ता हुआ चला आया। मैंने मुस्कुराकर उससे कहा, हाँ, मैं देख रहा हूं कि तुम स्विमिंग के लिए जा रहे हो। उसने अपना हाथ अपनी जेब में डालते हुए कहा, हाँ और क्या, मैकफरसन ने तो शुरू भी कर दिया है। मैं भी वहीं जा रहा हूँ, जल्दी ही मैं उसे भी ढूंढ लूंगा। जिस मैकफरसन का वो जिक्र कर रहा था उसका पूरा नाम था फिट्जरॉय मैकफरसन। वो उसके इंस्टीट्यूट में साइंस पढ़ाता था। ये खेलों का शौकीन एक लंबा सा युवक था जो देखने में तो हट्टा कट्टा लगता था, लेकिन असल में आमवाती बुखार के कारण उसका दिल थोड़ा सा कमजोर हो चुका था। वो गर्मी और सर्दी दोनों मौसमों में समुद्र में तैरने जाता था। अब चूंकि मैं भी एक तैराक हूं, इसलिए मैं भी अक्सर उसके साथ शामिल हो जाता था। ठीक उसी समय हमने खुद मैकफरसन को देखा। उसका सिर चट्टान के उस किनारे से ऊपर दिखाई दिया जहां पर रास्ता खत्म होता था। कुछ देर बाद उसका पूरा शरीर ऐसे लहराता हुआ नजर आया जैसे उसने बहुत ज्यादा शराब पी रखी हो। अगले ही पल, इससे पहले कि हम कुछ समझ पाते, उसने अपने हाथ ऊपर उठाए और मुंह के बल गिर पड़ा। स्टैकहर्स्ट और मैं तेजी से दौड़ते हुए वहां तक पहुंचे। वो हमसे करीब पचास गज की दूरी पर था, पीठ के बल गिरा हुआ। हमने जल्दी से उसके शरीर को अपनी तरफ घुमाया और जैसे ही हमारी नजरें उसके चेहरे पर पड़ीं तो हमें साफ साफ दिखाई दिया कि वो मर रहा था। उसकी आंखें एकदम खाली और अंदर को धंसी हुई थीं और उसके गालों का रंग भयानक पीला नीला पड़ा हुआ था। एक पल के लिए उसके चेहरे पर हमें जीवन की हल्की सी झलक दिखी और उसने कुछ शब्द कहने की भी कोशिश की। उसके शब्द थोड़े उलझे हुए थे और उनको समझना मुश्किल था, लेकिन आखिरी चीज जो वो चिल्लाया वो ये थी, ओह, शेर के सिर के बाल! और फिर एक चीख के साथ उसकी जीवन लीला समाप्त हो गई। ये सब कुछ हमारे लिए एकदम अर्थहीन था। एक ही पल में ये क्या से क्या हो गया था, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मेरा दोस्त स्टैकहर्स्ट तो इतने सदमे में था कि अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रहा था, लेकिन मैं पूरी तरह सतर्क था। जल्दी ही हमारे सामने ये स्पष्ट हो गया कि हम एक बड़ी ही असामान्य स्थिति से जूझ रहे थे। मरने वाले आदमी यानी मैकफरसन ने सिर्फ अपना बर्बरी कोट, पैंट और बिना लेस वाले कैनवास के जूते पहने हुए थे। जब वो गिरा तो उसका ओवरकोट फिसल गया और उसका शरीर दिखाई देने लगा। हमने बड़ी ही हैरानी से उसे देखा। उसकी पीठ गहरे लाल रंग की रेखाओं से ढकी हुई थी। ऐसा लग रहा था मानो उसे किसी पतली और लचीली खुरपी से पीटा गया हो। उसके कंधे, उसके कंधों और पसलियों के आसपास भी घाव थे। थोड़ी पर खून लगा हुआ था, क्योंकि बहुत अधिक दर्द के कारण उसने अपना निचला होठ काट लिया था। उसके चेहरे से ही पता लग रहा था कि उसने जो पीड़ा झेली थी वो कितनी भयानक थी। मैं उसके शरीर के पास घुटनों के बल बैठा था और स्टैकहर्स्ट मेरी बगल में खड़ा था। तभी एक छाया हमारे ऊपर आई। हमें एहसास हुआ कि वहां पर कोई था। ये था इयान मर्डॉक। मर्डॉक स्कूल में मैथ्स पढ़ाता था। वो एक लंबा काला पतला सा आदमी था जो कम बोलता था और काफी अंतर्मुखी टाइप का था। उसे देखकर ऐसा प्रतीत होता था मानो वो नॉर्मल लाइफ से बहुत दूर मैथ्स के मुश्किल कॉन्सेप्ट्स की दुनिया में ही जीता था। उसके स्टूडेंट्स उसे एक विचित्र आदमी के रूप में देखते थे और शायद उसका मजाक भी उड़ाते थे। उसमें कुछ अजीब बात तो जरूर थी जो उसकी काली आंखों और गहरे रंग के साथ साथ कभी कभी उसके उग्र स्वभाव से भी स्पष्ट हो जाती थी। एक बार वो मैकफरसन के छोटे कुत्ते से परेशान हो गया था तो उसने उसे उठाकर कांच की खिड़की से बाहर फेंक दिया था। शायद स्टैकहर्स्ट इस बात के लिए उसे इंस्टीट्यूट से निकाल देता, लेकिन एक टीचर के तौर पर वो बहुत ही बेहतरीन और मूल्यवान था, इसलिए उसे निकाला नहीं गया। और यही वो जटिल आदमी था जो इस वक्त हमारे बगल में हमें नजर आया था। कुत्ते के साथ हुई वो घटना इस बात की गवाह थी कि इयान मर्डॉक और मरने वाला करीबी तो बिल्कुल भी नहीं थे, लेकिन अब इस नज़ारे को देखकर वो वाकई बहुत ही हैरान दिखाई दे रहा था। उफ, बेचारा आदमी, बड़ा बुरा हुआ इसके साथ। क्या मैं कोई हेल्प कर सकता हूँ? इयान मर्डॉक ने पूछा। मैंने उससे सवाल किया, क्या आज आप उसके साथ थे? क्या आप हमें कुछ बता सकते हैं कि इसे क्या हुआ है? अरे नहीं नहीं, मैं तो आज सुबह देर से आया था। मैं बीच पर नहीं था, सीधे द गेबल से आया हूँ। प्लीज मुझे बताइए अगर मैं कोई हेल्प कर सकता हूँ तो। आप फुलवर्थ के पुलिस स्टेशन में जाइए जल्दी और इस मामले की रिपोर्ट कीजिए, मैंने उसे निर्देश दिया। बिना एक भी शब्द कहे मर्डॉक तेजी से चला गया।
और यहाँ के हालातों को संभालने की ज़िम्मेदारी मैंने ले ली। स्टैकहर्स्ट अभी भी इस ट्रेजेडी से हैरान परेशान था। वो लाश के साथ रुका रहा। मेरा पहला काम ये देखना था कि बीच पर इस वक्त कौन कौन है। रास्ते पर थोड़ा ऊपर जाकर मैं पूरे बीच को देख सकता था। वहाँ जाकर मैंने पाया कि फुलवर्थ गाँव की तरफ़ जाने वाली कुछ आकृतियों को छोड़कर ये रास्ता पूरी तरह से खाली था। ये बात ये बात कन ये बात कंफर्म करने के बाद मैंने रास्ते पर चलना शुरू कर दिया। यहाँ की ज़मीन मिट्टी और चौक का मिश्रण थी। मैंने उस पर ऊपर की तरफ़ जाते हुए और नीचे की तरफ़ जाते हुए दोनों तरह के पैरों के निशान देखे। उस सुबह बीच तक जाने के लिए किसी और ने इस रास्ते का उपयोग नहीं किया था। एक पॉइंट पर मैंने ऊपर की तरफ़ इशारा करते हुई उंगलियों के साथ खुले हाथ के निशान का एक चिन्ह देखा। इससे पता चला कि बेचारा मैकफरसन चढ़ते समय गिर गया था। वहाँ पर गोल निशान भी थे जो दिखा रहे थे कि वो कम से कम एक बार घुटनों के बल बैठा था। रास्ते के निचले भाग में घटते ज्वार के कारण एक बड़ा लैगून बना हुआ था। शायद वहीं पर मैकफरसन ने अपने कपड़े उतारे होंगे, क्योंकि उसका तौलिया वहाँ एक चट्टान पर पड़ा था। उसे करीने से मोड़कर रखा गया था। ये एकदम सूखा था और बिल्कुल भी गीला नहीं था। इससे पता चल रहा था कि मैकफरसन पानी में गया ही नहीं था। जब मैंने किनारे पर खोजबीन की तो मुझे उसके कैनवास के जूते और उसके नंगे पैरों के निशान के साथ रेत के कुछ टुकड़े भी मिले, जिससे पता चला कि उसने तैरने की तैयारी की थी, भले ही वो वास्तव में तैरा नहीं था। अब यहाँ पर मेरे सामने एक बहुत ही अजीब सी समस्या थी। ये आदमी ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट तक समुद्र तट पर रहा होगा, इससे ज़्यादा नहीं। स्टैकहर्स्ट द गेबल से उसके पीछे था, इसलिए हम उसके बारे में तो आश्वस्त थे। वो वहाँ तैरने गया था। फिर उसने अपने कपड़े उतारे और अपना तौलिया एक चट्टान पर रख दिया। ये उसके तैरने जाने का साफ़ संकेत था। लेकिन फिर अचानक कुछ हुआ और उसने जल्दबाजी में अपने कपड़े वापस पहन लिए, लेकिन वो कपड़े ठीक से पहन नहीं पाया। बिना नहाए ही वो लौट आया। इस बदलाव का कारण साफ़ था कि किसी ने उसे बेरहमी से कोड़े से पीटा या फिर किसी और तरीके से उसे प्रताड़ित किया गया और फिर उसने दर्द के मारे अपने होंठ चबाए और मरने से पहले वो कुछ दूर रेंग कर पहुँच गया। बस इतनी ही ताकत उसके अंदर बची थी। अब हमें ये पता लगाना था कि ये शैतानी भरा, बर्बरता भरा काम किसने किया था। चट्टानों में कुछ छोटी गुफाएँ थीं, लेकिन सूरज की रोशनी वहाँ छिपे किसी भी आदमी को उजागर कर देती। बीच पर दूर दूर कुछ व्यक्ति भी थे, लेकिन अपराध में शामिल होने के हिसाब से वो काफ़ी दूर लग रहे थे। समुद्र में मछली पकड़ने वाली कुछ नावें पास में थीं और हम नावों पर सवार व्यक्तियों से पूछताछ कर सकते थे। इस तरह पूछताछ के कुछ रास्ते हमारे पास थे, लेकिन उनमें से कोई भी हमें स्पष्ट उत्तर तक नहीं ले जा सका। जब मैं शव के पास लौटा तो एक छोटी सी भीड़ वहाँ जमा हो चुकी थी। स्टैकहर्स्ट भी अभी तक वहीं था और इयान मर्डॉक गाँव के कांस्टेबल एंडरसन के साथ वहाँ पहुँच चुका था।
एंडरसन ससेक्स का एक काफ़ी सॉलिड आदमी था, जो अपने जनरल नॉलेज के लिए जाना जाता था। उसने सारी बातों को सुना, हमारी चर्चा पर भी ध्यान दिया और फिर मुझे एक तरफ खींच कर ले गया। मैं आपकी सलाह को महत्व देता हूँ, मिस्टर होम्स। मुझे लगता है कि ये मेरे लिए बहुत बड़ा मसला है और अगर मैं कोई गलती करता हूँ तो मुझे इसके बारे में लुइस से समझना पड़ेगा। मैंने उससे अपने सीनियर पुलिस ऑफिसर और साथ ही एक डॉक्टर को भी बुलाने का अनुरोध किया। मैंने उससे ये सुनिश्चित करने के लिए भी कहा कि उनके आने तक यहाँ से कुछ भी हटाया ना जाए और कोई नए पैरों के निशान भी ना बनाए जाएं। फिर इंतज़ार करते करते मैंने मरे हुए आदमी की जेबों को चेक किया। वहां मुझे उसका रुमाल, एक बड़ा चाकू और एक छोटा कार्ड रखने वाला पैकेट मिला। कार्ड रखने वाले पैकेट के अंदर कागज़ का एक टुकड़ा था, जिस पर एक महिला की खराब सी लिखावट में लिखा हुआ था, यकीन मानो मैं वहां ज़रूर आऊंगी, मॉडी। ये किसी प्रेम प्रसंग या गुप्त मुलाकात से जुड़ा संदेश लग रहा था, लेकिन इसमें ये नहीं बताया गया था कि मिलने वाला कब और कहाँ आने वाला था। कांस्टेबल ने इसे वापस कार्ड वाले पैकेट में रख दिया और बाकी चीज़ों के साथ उस आदमी के कोट में वापस रख दिया। कोई और विचार या थ्योरी ना होने के कारण मैं नाश्ते के लिए घर वापस चला गया, लेकिन जाने से पहले मैंने चट्टान के बेस की ठीक तरह से जांच पड़ताल का इंतजाम कर दिया था। कुछ घंटों बाद स्टैकहर्स्ट कुछ महत्वपूर्ण खबर लेकर आया। जैसे कि उम्मीद थी, चट्टान के नीचे वाली छोटी गुफाओं में कुछ भी नहीं मिला। पुलिस ने मैकफरसन के डेस्क पर रखे कागजातों को चेक किया था और उन्हें कुछ पत्र मिले थे जिनसे ये पता चलता था कि फुलवर्थ गांव की एक मिस मॉड बेलामी के साथ वो निकटता से जुड़ा हुआ था। इससे हमें उस नोट के लेखक की पहचान करने में काफ़ी मदद मिली। स्टैकहर्स्ट ने मुझसे कहा, पुलिस के पास वो सारे लेटर्स हैं, मैं उनको यहाँ नहीं ला सका, लेकिन ये बात पक्की है कि ये एक असली प्रेम संबंध था। हालांकि मुझे सीधे इस संबंध को इस भयानक घटना से जोड़ने का कोई कारण नजर नहीं आ रहा, सिवाय इसके कि उस मीटिंग का प्रस्ताव उस महिला द्वारा रखा गया था। मैंने कुछ सोचकर कहा, लेकिन वो वाले पूल का इस्तेमाल आप सभी लोग करते हैं, तो ऐसी जगह पर उन दोनों का मिलना बड़ा ही असामान्य और अजीब सा नहीं है? हो सकता है ये सिर्फ एक संयोग हो मिस्टर होम्स। क्या तुम्हें वाकई ऐसा लगता है स्टैकहर्स्ट? मैकफरसन के साथ वहां पर कई स्टूडेंट्स भी रहे होंगे। स्टैकहर्स्ट ने एक पल के लिए सोचा और फिर बोला, हाँ, स्टूडेंट्स वहां जा तो रहे थे, लेकिन इयान मर्डॉक ने उनको रोक लिया। उसने इस बात पर जोर दिया कि नाश्ते से पहले वे लोग अपने मैथ्स के कुछ पेपर्स उनको दिखाएं। बेचारा मर्डॉक, वो इस सब से वाकई बहुत ही परेशान है। लेकिन फिर भी स्टैकहर्स्ट, मुझे लगता है कि वो दोनों करीबी दोस्त नहीं थे। सही कहा आपने मिस्टर होम्स, पहले वो करीबी दोस्त नहीं थे, लेकिन पिछले एक साल से मर्डॉक मैकफरसन के उतना ही करीब है जितना कि एक अच्छा दोस्त हो सकता है।
वैसे वो ज़्यादा मिलनसार आदमी नहीं है, लेकिन मैकफरसन से उसकी काफ़ी दोस्ती हो गई थी और मुझे पक्का यकीन है कि वो दोनों अब सच्चे दोस्त बन चुके थे। ठीक है मिस्टर स्टैकहर्स्ट, तो अब हम अपना ध्यान उस महिला पर केंद्रित करते हैं। क्या आप उसे जानते हैं? अरे उसे तो हर कोई जानता है मिस्टर होम्स। वो यहाँ की सबसे खूबसूरत औरत है, एक सच्ची सुंदरता जो हर किसी का ध्यान आकर्षित करती है। मैं जानता था कि मैकफरसन को उसमें इंटरेस्ट था, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि ये किस्सा इतना आगे बढ़ गया था। ओह, वैसे वो है कौन? वो टॉम बेलामी की बेटी है। टॉम बेलामी वो आदमी है जो फुलवर्थ में सारी नावों और बेदिंग हट्स का मालिक है। उसने अपनी लाइफ एक मछुआरे के रूप में शुरू की थी, लेकिन अब उसकी फाइनेंशियल हालत काफ़ी अच्छी है। वो और उसका बेटा विलियम सारा बिजनेस चलाते हैं। समझा। तो क्या हमें फुलवर्थ जाकर उनसे बात करनी चाहिए? हाँ, हम जा सकते हैं मिस्टर होम्स, लेकिन किस बहाने से जाएंगे? अरे, कारण तो हम बड़े आसानी से ढूंढ सकते हैं, क्योंकि अब ये बात तो बिल्कुल साफ है ना कि उस बेचारे आदमी ने उतने क्रूर तरीके से खुद को ही तो मार नहीं लिया है, तो उसकी ऐसी हालत करने के लिए कोई ना कोई इंसान तो ज़रूर जिम्मेदार रहा होगा। अब इतने दूर दराज के इलाके में उसके दोस्तों का ग्रुप तो काफ़ी सीमित रहा होगा, तो इसलिए हमें हर दिशा में जांच करनी होगी, तभी हम हत्या के मकसद का पता लगाने में सफल हो पाएंगे और तभी उस आदमी तक पहुंच पाएंगे जिसने ये अपराध किया है। ठीक है मिस्टर होम्स, हम अभी उसके घर चलते हैं। थाइम की सुगंध से महकती पहाड़ियों के बीच से स्टैकहर्स्ट मुझे बेलामी के घर तक ले गया। फुलवर्थ गांव खाड़ी के चारों तरफ एक घुमावदार खोखले में बसा हुआ था। पुराने जमाने के गांव से परे जहां थोड़ी ऊंची जमीन है, वहां पर कई आधुनिक घर बने हुए थे। उन्हीं में से एक टॉम बेलामी का घर था। स्टैकहर्स्ट ने मुझे बताया, ये है उसका घर, इसका नाम है द हेवन। हम अभी उसके दरवाजे तक पहुंचे ही थे कि द हेवन के बगीचे का गेट खुला और एक आदमी बाहर निकला। हमें पहचानने में जरा भी गलती नहीं हुई कि वो लंबा दुबला पतला आदमी कौन था। वो मैथ्स का टीचर इयान मर्डॉक था। स्टैकहर्स्ट ने उसे देखकर कहा, अरे तुम यहाँ क्या कर रहे थे? ये बात सुनते ही मर्डॉक के चेहरे पर गुस्से के भाव उभर आए। उसने कहा, देखिए सर, मैं आपके कोचिंग सेंटर में नौकरी करता हूँ, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मैं अपने सारे पर्सनल कामों के बारे में भी आपको जानकारी देता फिरूं। आप मुझसे इतने असभ्य तरीके से बात कैसे कर सकते हैं? स्टैकहर्स्ट ने गुस्से से कहा, क्यों नहीं कर सकता? आपका सवाल ही ऐसा था। इस बात पर स्टैकहर्स्ट को और भी गुस्सा आ गया। मिस्टर मर्डॉक, ये पहली बार नहीं है जब मुझे आपके ऐसे भद्दे व्यवहार का सामना करना पड़ रहा है, और मैं कह देता हूं कि इस बार ये आखिरी होगा। इसलिए जितनी जल्दी हो सके अपने भविष्य के लिए कोई और योजना बना लीजिए। मैं आपको नौकरी से निकालने वाला हूं। मर्डॉक ने कड़े स्वर में जवाब दिया।
मैं भी ऐसा ही करना चाहता हूँ। आज मैंने उस एकमात्र इंसान को खो दिया है जो द गेबल्स को अपना घर मानता था। इतना कहकर वो तेज कदमों से वहां से चला गया। स्टैकहर्स्ट अभी भी उसे खड़ा घूर रहा था। एक बात जो मैंने महत्वपूर्ण रूप से देखी वो ये थी कि इयान मर्डॉक अपराध की जगह से दूर जाने के लिए काफी उत्सुक लग रहा था। मुझे थोड़ा संदेह होने लगा, हालांकि मैं अभी तक पूरे तौर पर निश्चित नहीं था कि ये क्या हो सकता था। शायद बेलामी परिवार से मिलने पर हमें कुछ जानकारी मिल जाए। हम उसके घर के अंदर गए। मिस्टर बेलामी चमकदार लाल दाढ़ी वाले एक मध्यम उम्र के व्यक्ति थे। वो सचमुच गुस्से में लग रहे थे और उनका चेहरा उनके बालों की ही तरह लाल था। कमरे के एक कोने में दुखी चेहरे वाला एक स्वस्थ युवक बैठा था। उसका परिचय मिस्टर बेलामी ने अपना बेटा कहकर करवाया। फिर उन्होंने कहना शुरू किया, जरा आप बताएं, आप मुझसे सहमत हैं कि मिस्टर मैकफरसन का मॉड के प्रति व्यवहार बहुत ही अपमानजनक था? जी हाँ सर, उन्होंने कभी भी शादी के बारे में कोई उल्लेख नहीं किया, लेकिन उसके बाद भी वो लगातार पत्र लिखते थे और उससे मिलते थे और इन सब बातों को हमने कभी भी स्वीकार नहीं किया। मॉड की माँ नहीं है और मैं ही उसका एकमात्र गार्जियन हूँ। तो हमने तय किया कि इससे पहले कि वो कुछ और बोल पाता, वो लड़की वहां आ गई। वो बहुत ही खूबसूरत थी और किसी को भी मोहित कर सकती थी। मुझे थोड़ी हैरानी हुई कि इतनी प्यारी लड़की ऐसे आदमी की बेटी हो सकती है। उसने धक्का देकर दरवाज़ा खोला और हैरोल्ड स्टैकहर्स्ट के सामने खड़ी हो गई। फिर उसने बड़े ही शांत स्वर में कहा, मुझे पहले से ही पता है कि फिट्ज़रॉय मर चुका है। प्लीज़ मुझे बताइए कि क्या हुआ था। जवाब दिया उसके पिता ने, तुम्हारे दूसरे साथी ने हमें इसके बारे में बताया है। मेरी बहन को इसमें शामिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसका बेटा भी बुदबुदाया, लेकिन उसकी बहन ने उसे गौर से देखा और फिर बोली, ये मेरी प्रॉब्लम है विलियम, मुझे इसे अपने तरीके से हैंडल करने दो। मैंने जो सुना है उसके हिसाब से ये साधारण मौत नहीं बल्कि कत्ल है, और अगर मैं किसी भी तरीके से ये पता लगाने में मदद कर सकती हूँ कि ये किसने किया, तो ये वो कम से कम चीज़ होगी जो मैं उस आदमी के लिए कर सकती हूँ जो कि अब मर चुका है। मैंने उन्हें सारी बातें बताईं और उसने बहुत ही शांति और ध्यान से उनको सुना। फिर उसने कहा, इसके लिए जो भी लोग जिम्मेदार हैं उनको न्याय के कटघरे में लेकर आइए मिस्टर होम्स। मेरी सहानुभूति और समर्थन पूरी तरह से आपके साथ है, चाहे वे लोग कोई भी क्यों ना हो। ऐसा लग रहा था जैसे ये बात बोलते वक्त वो अपने पिता और भाई की तरफ देख रही थी। मैंने उससे कहा, धन्यवाद मिस मॉड। मैं ऐसे मामलों में एक महिला के इंट्यूशन को बहुत महत्व देता हूँ।
आपने अभी अभी वे शब्द का इस्तेमाल किया, तो क्या आपको ये लगता है कि इस काम में एक से ज़्यादा लोग शामिल थे? मैं मैकफरसन को बहुत अच्छी तरह से जानती थी कि वो बहुत बहादुर था। कोई एक इंसान उसके ऊपर इतना अत्याचार कभी नहीं कर सकता था। ठीक है मिस बेलामी, क्या मैं आपसे एक पल के लिए अकेले में बात कर सकता हूँ? मैंने पूछा। इससे पहले कि मॉड कुछ कहती, उसके पिता ने गुस्से में कहा, मैंने तुमसे कहा ना मॉड, तुम इस मामले में शामिल मत हो। लड़की ने असहाय भाव से मेरी तरफ देखा और फिर बोली, प्लीज़ बताइए मैं क्या कर सकती हूँ? मैंने उसे समझाया, देखिए मिस, पूरी दुनिया जल्दी ही सारे तथ्यों को जान जाएगी, इसलिए उन पर यहाँ चर्चा करने में कोई बुराई नहीं है। मैं प्राइवेसी को प्राथमिकता देता, लेकिन अगर आपके पिता इसकी अनुमति नहीं दे रहे हैं तो फिर उन्हें इस चर्चा का हिस्सा ज़रूर बनना चाहिए। फिर मैंने मरे हुए आदमी की जेब से मिले नोट का जिक्र किया और कहा, पूरी संभावना है कि उस नोट को पूछताछ में पेश किया जाएगा और फिर इस मामले में आपका नाम उछाला जाएगा और हो सकता है शक की सुई आप पर भी घूम जाए, तो इस बारे में आपका क्या कहना है? उसने बड़ी ही शांति से कहा, इस बात को गुप्त रखने का मुझे कोई कारण नहीं दिखता। हम दोनों एक दूसरे से सच्चा प्यार करते थे, यहाँ तक कि हम शादी भी करना चाहते थे और सच्चाई ये है कि हमने सगाई भी कर ली थी। लेकिन हाँ, हमने दुनिया को इस बारे में नहीं बताया था क्योंकि फिट्ज़रॉय के बुजुर्ग चाचा काफ़ी बीमार थे। अगर हमने उनकी इच्छा के खिलाफ शादी कर ली होती तो शायद वो अपने भतीजे को अपनी वसीयत से बेदखल कर देते और उसे विरासत में कुछ भी नहीं मिलता। इसी कारण से हमने इस बात को छिपा कर रखा था। ये सुनते ही उसका पिता जोर से बड़बड़ाया, तुम्हें हमें तो बताना चाहिए था कम से कम। मैं ऐसा ज़रूर करती पिताजी, अगर आपने कभी भी थोड़ी सी भी समझदारी दिखाई होती। मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि मेरी बेटी एक दूसरे सामाजिक वर्ग के पुरुष के साथ जुड़े। आपने अपने मन में उसके लिए पूर्वाग्रह पाला हुआ था, जिसके कारण हमें आपसे दूरी बनाए रखने के लिए मजबूर होना पड़ा। और जहां तक इस मीटिंग का सवाल है मिस्टर होम्स, ये इस नोट के जवाब में था। इतना कहकर उसने अपनी ड्रेस की जेब में से एक पुराना नोट निकाला और मेरे हाथ में थमा दिया। उस नोट में संदेश लिखा हुआ था, दुनिया की सबसे प्यारी लड़की को मंगलवार को सूर्यास्त के तुरंत बाद समुद्र तट पर हमारी पुरानी जगह। ये एकमात्र खाली समय है जो मैं निकाल सकता हूँ। एफ एम। फिट्ज़रॉय ने ये संदेश मुझे भेजा था मिस्टर होम्स। आज मंगलवार है और मुझे आज रात उससे मिलना था। मैंने कागज़ को ध्यान से देखा और फिर पूछा, ये डाक से नहीं आया है तो आपको ये कैसे मिला था?
इस सवाल का जवाब मैं नहीं देना चाहूंगी मिस्टर होम्स, क्योंकि इसका आपकी जांच से ज़्यादा लेना देना है ही नहीं। लेकिन हाँ, इसके अलावा आप जो भी मुझसे पूछेंगे मैं हर बात का खुशी खुशी जवाब दूंगी। उसने हमें कुछ बातें और भी बताईं, लेकिन उसने जो भी जानकारी दी उससे हमारी जांच में असल में कोई मदद नहीं मिली। उसको ये नहीं लगता था कि उसके भावी दूल्हे का कोई छिपा हुआ दुश्मन हो सकता था, लेकिन उसने ये स्वीकार किया कि उसके प्यार की तलाश में कई पुरुष आज भी इंतजार कर रहे हैं। क्या मिस्टर यान मर्डॉक भी उनमें से एक थे? मैंने पूछा। इस बात पर वो थोड़ा हकबका गई और घबराई हुई दिखाई दी। एक समय था जब मुझे लगा था कि ऐसी ही बात है, लेकिन फिर जब उसे फिट्जरॉय के साथ मेरे रिश्ते के बारे में पता चला तो उसने अपना मन बदल लिया था। ये बात सुनकर मेरे मन में मर्डॉक के प्रति संदेह थोड़ा और गहरा हो गया। हमें उसकी बैकग्राउंड को चेक करने और उसके कमरों की गुप्त रूप से तलाशी लेने की ज़रूरत थी। मेरी इस बात से स्टैकहर्स्ट भी सहमत था, क्योंकि उसके मन में भी संदेह बढ़ता जा रहा था। हम इस उम्मीद के साथ द हेवन से निकले कि हम इस जटिल रहस्य को सुलझाने के लिए सही रास्ते पर जा रहे हैं। एक सप्ताह बीत गया। हमें पूछताछ में कुछ खास पता नहीं चला और एक एक करके यूं ही दिन बीतते चले गए। स्टैकहर्स्ट ने अपने सहकर्मी के बारे में बहुत लोगों से सवाल पूछे। उसके कमरे की तलाशी भी ली गई, लेकिन कुछ पता नहीं चला। व्यक्तिगत तौर पर मैंने भौतिक और मानसिक रूप से पूरी सिचुएशन पर दोबारा से गौर किया, लेकिन कोई नई थ्योरी मेरे दिमाग में नहीं आ पाई। ये उन केसों में से एक था जिन्होंने मुझे पूरी तरह से हैरान परेशान कर दिया था। यहाँ तक कि मेरी कल्पना भी कोई समाधान नहीं निकाल सकी। और फिर एक दिन एक कुत्ते के साथ एक घटना घटी। मेरी नौकरानी, जो आमतौर पर अंगूर के बगीचे से लोकल खबरें इकट्ठी करती है, उसने ही मुझे इसके बारे में बताया। एक शाम उसने कहा, मिस्टर होम्स, मिस्टर मैकफरसन के कुत्ते के बारे में एक बड़ी ही दुखी कहानी सुनने को मिल रही है। आमतौर पर मैं इस तरह की बातचीत को अवॉइड करता हूँ, लेकिन आज उसने जो कहा उसने मेरा ध्यान खींचा। मैंने पूछा, मिस्टर मैकफरसन के कुत्ते को क्या हुआ? वो मर गया सर, अपने मालिक के दुख के कारण वो मर गया। और तुम्हें ये किसने बताया? अरे मैं ही क्या सर, पूरे इलाके में हर कोई इसी के बारे में बात कर रहा है। कुत्ता बहुत ही बीमार हो गया था और एक हफ्ते से उसने कुछ खाया नहीं था, और आज द गेबल्स के दो युवकों ने उसे मरा हुआ पाया, नीचे बीच पर सर, ठीक वहीं पर जहां उसके मालिक की मृत्यु हुई थी। ठीक उसी जगह पर। ये शब्द मेरे दिमाग में अटक से गए। मेरी छठी इंद्रिय ने मुझे बताया कि ये बात काफी महत्वपूर्ण हो सकती थी। ये एक आम बात है कि जब उनके मालिक मर जाते हैं तो कुत्ते बहुत दुखी हो जाते हैं और खाना पीना छोड़ सकते हैं, लेकिन ठीक उसी स्थान पर, ये बात थोड़ी अजीब थी और हजम नहीं हो रही थी। वो एकांत सा बीच कुत्ते के लिए घातक क्यों होगा भला? क्या किसी ने बदला लेने के लिए उसे मारा, या फिर कुत्ता अपने मालिक का बदला लेने के लिए वहां गया और और किसी दुर्घटना का शिकार हो गया? क्या ऐसा संभव था? ये थ्योरी थी तो धुंधली सी, लेकिन मेरे मन में इसका कुछ कुछ खाका बन रहा था। कुछ ही मिनटों में मैं द गेबल्स की ओर गया और स्टैकहर्स्ट को उसकी स्टडी में पाया। मैंने उससे उन दो स्टूडेंट्स को बुलाने के लिए कहा जिन्होंने कुत्ते की लाश को देखा था। उनके नाम थे सुडबरी और ब्लाउंट। उनमें से एक ने बताया, जी हाँ सर, वो पूल के एकदम किनारे पर था। वो ज़रूर अपने मालिक की याद से दुखी होकर वहां गया होगा। मैंने उस वफादार छोटे कुत्ते एरेडल टेरियर को दालान में लेटे हुए देखा। उसका शरीर अकड़ गया था और मुड़ा तुड़ा हुआ था। आंखें उभर कर बाहर आ गई थीं और शरीर के हर हिस्से में पीड़ा और तकलीफ के लक्षण दिखाई दे रहे थे। गेबल्स से मैं बेदिंग पूल तक चला गया। सूरज ढल चुका था और बड़ी चट्टान ने पानी पर काली छाया डाल रखी थी, जिससे पानी मटमैला भूरे रंग का दिख रहा था। ये पूरी जगह इस टाइम खाली थी। सिर्फ दो पक्षी ऊपर उड़ रहे थे और चिल्ला रहे थे। धुंधली रोशनी में मैं उस चट्टान के पास रेत में छोटे कुत्ते के पैरों के निशान अस्पष्ट रूप से देख सकता था। ये वही जगह थी जहां पर उसके मालिक का तौलिया रखा मिला था। मैं काफी देर तक सोच में डूबा वहीं खड़ा रहा। इस वक्त मेरी हालत कुछ अजीब सी हो रही थी। क्या आपने कभी कोई बुरा सपना देखा है जहां आप ये जानते हैं कि कोई बहुत ही महत्वपूर्ण चीज आपकी पहुंच में है, लेकिन आप उसे समझ नहीं पा रहे हैं? उस शाम मौत की उस जगह पर मुझे कुछ ऐसा ही महसूस हो रहा था। और फिर जब मैं घर जाने के लिए मुड़ा तो अचानक मेरे दिमाग में फ्लैश की तरह से कुछ कौंधा। मुझे वो चीज़ याद आ गई जिसे मैं इतनी उत्सुकता और बेसब्री से खोज रहा था। ये बात तो आप जानते ही होंगे, क्योंकि वॉटसन ने इसके बारे में कई बार जिक्र किया होगा कि मेरे दिमाग में बहुत विशाल मात्रा में अलग-अलग तरह का ज्ञान भरा हुआ है। अनऑर्गेनाइज्ड है, लेकिन मेरे काम के लिए बहुत ही उपयोगी है। मेरा दिमाग एक भीड़ भरे कमरे की तरह है जिसमें हर तरह की चीजें छिपी हुई हैं। मैं ये तो जानता था कि इस मामले में कुछ गड़बड़ है, लेकिन वो क्या गड़बड़ है ये मुझे स्पष्ट रूप से समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन अब मुझे पता चल गया था कि इस चीज को स्पष्ट कैसे किया जाए। हालांकि एक बार सोचने में ये बहुत ही इम्पॉसिबल और अकल्पनीय सा लग रहा था, लेकिन फिर भी इस बात की संभावना जरूर थी। अब मुझे इसका पूरी तरह से परीक्षण करने की जरूरत थी। मेरे छोटे से घर में किताबों से भरी एक बड़ी अलमारी है। मैंने एक घंटे तक वहां खोजा। आखिरकार मुझे एक छोटी चॉकलेट रंग की किताब मिली।
बड़े ही उत्साह से मैंने उस अध्याय को खोला जो मुझे अस्पष्ट रूप से कुछ कुछ याद था। ये वाकई में एक दूर की कौड़ी और असंभव सा विचार था, लेकिन जब तक मैं ये कंफर्म नहीं कर लेता कि ये सच हो सकता था, मैं अब आराम नहीं कर सकता था। जब मैं सोने के लिए बिस्तर पर गया तो काफ़ी देर हो चुकी थी, लेकिन मेरा दिमाग और मेरा मन अगले दिन के काम के लिए बहुत ही उत्सुक और जोश में थे। लेकिन वैसा हुआ नहीं जैसा मैं चाहता था। सुबह सुबह ही मेरे काम में एक बाधा आ गई। मैंने अभी अपनी सुबह की चाय खत्म ही की थी और बीच की तरफ जा ही रहा था कि तभी ससेक्स कांस्टेबलरी का इंस्पेक्टर बार्डली वहां आया। वो एक स्थिर शांत व्यक्ति था। उसकी आंखें विचारशील थीं, लेकिन उस पल वो परेशान दिख रहा था। उसने मुझसे कहा, मैं आपकी नॉलेज और आपके एक्सपीरियंस के बारे में अच्छी तरह से जानता हूँ मिस्टर होम्स, इसीलिए मैं आपसे कुछ सलाह लेने आया हूँ। ये ऑफिशियल नहीं है और हमें इसमें दूसरों को शामिल करने की ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन इस मैकफरसन वाले मामले ने मुझे बड़ी ही उलझन में डाल रखा है। मैं आपसे ये सलाह करने आया हूँ कि क्या मुझे उसे गिरफ्तार करना चाहिए या नहीं। उसे मतलब किसे? कहीं आप इयान मर्डॉक की तरफ इशारा तो नहीं कर रहे हैं? मैंने पूछा। जी हाँ सर, जब हम इसके बारे में सोचते हैं तो ऐसा लगता है कि इस दूर दराज की जगह में उसके अलावा ऐसा और कोई भी व्यक्ति नहीं है जो इस खून के लिए संदेह के दायरे में आता हो। यानी अगर उसने ये काम नहीं किया तो फिर और किसने किया? ऐसा कोई भी आदमी मुझे नजर नहीं आता। क्या आपके पास उसके खिलाफ कोई सबूत है इंस्पेक्टर? इंस्पेक्टर का जवाब ना में था। असल में वो भी मेरी ही तरह खाली दिमागी थ्योरी पर काम कर रहा था। उसने मर्डॉक के तौर तरीकों और उससे जुड़े रहस्यों का जिक्र किया, जैसे कुत्ते पर उसका गुस्सा फूटना। साथ ही इस तथ्य पर भी जोर दिया कि मर्डॉक और मैकफरसन पहले भी बुरी तरह से झगड़ा कर चुके थे। इसके अलावा मिस बेलामी के प्रति उसकी भावनाओं के बारे में भी सबके मन में संदेह था। यानी उसके दिमाग में भी वो सारी बातें थीं जो मेरे दिमाग में चल रही थीं। और फिर इसके अलावा एक बात और ये भी थी कि मर्डॉक यहाँ से जाने की कोशिश कर रहा था। अब आप ही बताइए मिस्टर होम्स, अगर मैं उसे जाने दूं तो क्या होगा? उसके खिलाफ इतनी सारी बातें हैं। मैंने शांत स्वर में उससे कहा, जरा इसके बारे में ठंडे दिमाग से सोचकर देखो इंस्पेक्टर, आपके पास उसके खिलाफ कोई भी ठोस सबूत है ही नहीं। अपराध वाली सुबह के लिए वो बड़े ही आराम से साबित कर सकता है कि उस टाइम वो कहीं और था, क्योंकि सही बात यह है कि अंतिम पल तक वो अपने स्टूडेंट्स के साथ था और मैकफरसन के वहां आने के कुछ देर बाद ही वो हमारे पीछे आया था। इसके अलावा जरा इस बात पर भी गौर करो कि ये बात कितनी असंभव है कि वो अकेला एक हट्टे कट्टे आदमी को इतनी बुरी तरह से चोट पहुंचा सकता है। और अंत में इन चोटों के लिए जो हथियार इस्तेमाल किया गया है, जरा उसके बारे में भी सोचो। इंस्पेक्टर ने एक पल सोचा और फिर बोला, ये हथौड़े या किसी तरह के चाबुक के अलावा और क्या हो सकता है भला? क्या आपने लाश के ऊपर पड़े निशानों की जांच की है? मैंने पूछा। जी हाँ, मैंने उनको देखा है। तुमने उन्हें ऐसे ही देखा है इंस्पेक्टर, लेकिन मैंने उनको मैग्नीफाइंग ग्लास से बहुत करीब से देखा है और उन निशानों की कुछ खासियतें हैं। रुको, मैं तुम्हें समझाता हूँ। मैं अपनी मेज पर गया और एक बड़ी तस्वीर लेकर आया। इस तरह के मुश्किल केसेस में मैं इसी तरह से काम करता हूँ इंस्पेक्टर। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो मैं वो नहीं होता जो मैं आज हूँ। ये तस्वीर देखिए और अब दाहिने कंधे के चारों तरफ इस निशान को देखिए। क्या आपको कुछ अजीब या अनोखा दिखाई देता है? जी नहीं, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है मिस्टर होम्स। जरा ध्यान से देखिए इंस्पेक्टर, क्या ये बात स्पष्ट दिखाई नहीं दे रही है कि इन निशानों का तीखापन हर जगह पर एक जैसा नहीं है? एक खून का निशान यहाँ पर है और दूसरा वहां। नीचे इस वाले निशान में एक समान घाव है। तो आपको क्या लगता है कि इसका क्या मतलब हो सकता है? मुझे जरा भी अंदाजा नहीं है मिस्टर होम्स, आप ही बताइए, क्या आपके पास कोई सुराग है इस बात का? देखिए इंस्पेक्टर, मेरे पास सुराग हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। हो सकता है कि मैं जल्दी ही आपको कुछ और भी बता सकूं और वो कुछ हमें ये समझने में मदद करेगा कि इन अजीब निशानों का मतलब क्या है और यही बात हमें अपराधी के करीब ले जाएगी। इंस्पेक्टर ने एक पल सोचा और फिर बोला, वैसे मेरा ये विचार है तो थोड़ा अजीब, लेकिन अगर शरीर के पीछे मेटल का एक गर्म जाल लगाया गया हो तो ये निशान कुछ कुछ उस तरह के हो सकते हैं जहां पर जाल की जाली एक दूसरे को काटती है। आपने काफी अच्छी तुलना की इंस्पेक्टर, मैंने कहा। या फिर हम ये भी तो कह सकते हैं कि ये एक बहुत ही ठोस चाबुक की तरह है जिसके ऊपर छोटी छोटी और सख्त गांठें लगाई गई हैं। ओह my God mister Holmes, मुझे लगता है कि आपने इसको बिल्कुल सही पहचान लिया है। अभी इतनी जल्दी नहीं इंस्पेक्टर, अभी रुक जाइए। इसके अलावा इसका एक और स्पष्टीकरण भी हो सकता है जो इससे बिल्कुल अलग हो सकता है। सिर्फ इतनी सी बात से आपका मामला किसी की गिरफ्तारी के लिए पर्याप्त मजबूत नहीं बनता। और इसके साथ ही मरने वाले के आखिरी शब्दों को मत भूलिए। उसने कहा था, शेर के सिर के बाल। ठीक है, मैं आपकी बात समझ रहा हूं मिस्टर होम्स, लेकिन आपकी बातें सुनकर ऐसा लग रहा है जैसे आपके दिमाग में कोई दूसरी थ्योरी है। क्या आप मुझे बताएंगे कि वो क्या है? जी हाँ इंस्पेक्टर, मेरे पास पक्के तौर पर एक दूसरी थ्योरी है, लेकिन मैं इसके बारे में तब तक चर्चा नहीं करूंगा जब तक कि मुझे कुछ सॉलिड मिल ना जाए। और वो सॉलिड आपको कब और कैसे मिलेगा? अरे शायद एक ही घंटे में या फिर उससे भी कम में। इंस्पेक्टर ने अनिश्चय के भाव से मेरी तरफ देखा।
काश मैं देख पाता कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है, मिस्टर होम्स। कहीं आप मछली पकड़ने वाली नावों के बारे में तो नहीं सोच रहे हैं? अरे नहीं इंस्पेक्टर, वो तो बहुत दूर थीं। तो फिर क्या आपको बेलामी और उसके बेटे पर शक है? वो मिस्टर मैकफरसन को ज़्यादा पसंद नहीं करते थे। आपको क्या लगता है, क्या वो उसे नुकसान पहुंचा सकते थे? मैंने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं नहीं नहीं, मैं जब तक पूरा कंफर्म नहीं कर लेता आपको कुछ भी नहीं बताने वाला। अब ऐसा करते हैं कि हम दोनों अपने अपने काम पर जाते हैं और अगर आप आज दोपहर यहीं पर मुझसे मिल सकें तो शायद मेरे पास आपको बताने के लिए कोई काम की चीज़ हो। तभी मेरे सामने वाला दरवाज़ा धड़ाम से खुला और दालान में तेजी से चलते हुए कदमों की आहट सुनाई दी। अगले ही पल इयान मर्डॉक कमरे में आया और अचानक गिर पड़ा। वो एकदम पीला सा दिखाई दे रहा था, एकदम अस्त व्यस्त। उसके कपड़े भी बुरी तरह से तुचड़े मुचड़े हुए थे। वो खुद को सीधा रखने की कोशिश करते हुए फर्नीचर से चिपक गया। ब्रांडी, थोड़ी ब्रांडी, उसने हाँफते हुए कहा और फिर वो कराहते हुए गिर पड़ा और सोफे पर लेट गया। लेकिन वो अकेला नहीं था। उसके ठीक पीछे जोर जोर से हाँफते हुए स्टैकहर्स्ट ने कमरे में प्रवेश किया। वो आते ही चिल्लाया, हाँ, इसके लिए जल्दी ब्रांडी लाइए, ये बहुत ही बुरी हालत में है। मैंने उसे यहाँ लाने के लिए बहुत संघर्ष किया है। रास्ते में दो बार तो ये बेहोश हो गया था। आधा कप तेज ब्रांडी ने मर्डॉक की हालत में काफी सुधार कर दिया। उसने जैसे तैसे करके खुद को ऊपर उठाया और अपना कोट उतार दिया और फिर हमसे अनुरोध किया, प्लीज भगवान के लिए कुछ कीजिए, कोई तेल, अफीम, मॉर्फिन, कुछ भी। इस असहनीय दर्द को कम करने के लिए मुझे कुछ दीजिए प्लीज। जब मैंने और इंस्पेक्टर ने वो नज़ारा देखा तो हम बुरी तरह से चौंक गए। इस आदमी के कंधों पर भी ठीक वैसे ही असामान्य लाल रेखाएं थीं जैसी फिट्ज़रॉय के शरीर पर थीं। ये तो साफ दिखाई दे रहा था कि यह आदमी भयानक पीड़ा में था और ये एक जगह तक सीमित नहीं था। एक ही पल में उसकी सांस जैसे रुकने लगी, चेहरा काला पड़ गया और उसने अपनी छाती को अपने हाथों से जकड़ लिया। फिर वो जोर जोर से हाँफने लगा। वो बुरी तरह से पसीने में नहाया हुआ था। साफ दिखाई दे रहा था कि वो किसी भी पल मर सकता है। हमने उसे थोड़ी थोड़ी मात्रा में ब्रांडी देना चालू रखा, जिससे उसकी हालत में थोड़ा थोड़ा सुधार होने लगा। फिर हमने उसके उन अजीब घावों के दर्द को शांत करने के लिए सलाद के तेल में भिगोए हुए कॉटन पैड का इस्तेमाल किया। आखिरकार काफी देर की कोशिशों के बाद वो एक गद्दे पर लुढ़क गया। उसे दर्द से हल्की सी राहत मिली थी। इस समय उसकी हालत ऐसी थी जैसे वो आधी नींद और आधी बेहोशी में हो। उसकी ऐसी हालत के कारण हम तुरंत उससे कोई सवाल नहीं पूछ सके।
जब कुछ देर के बाद हमें यह यकीन हुआ कि अब वो पहले से बेहतर है, तो स्टैकहर्स्ट मेरी तरफ मुड़ा और मुझसे बोला, हे भगवान होम्स, ये सब क्या हो रहा है? तुम्हें यह मिला कहाँ पर? मैंने उससे पूछा। मैंने इसे बीच पर देखा था जहां पर बेचारे मैकफरसन की मौत हुई थी। अगर इसका दिल भी मैकफरसन जितना कमजोर होता तो ये भी जिंदा नहीं बच पाता। जब मैं उसे यहाँ लेकर आ रहा था तो रास्ते में कई बार तो मुझे ऐसा लगा जैसे वो अभी मर जाएगा। गेबल्स काफी दूर था, इसीलिए मैं उसे आपके यहाँ ले आया। क्या तुमने उसे बीच पर देखा था? जी हाँ, मैं चट्टान पर चल रहा था जब मैंने उसके चिल्लाने की आवाज़ सुनी। वो पानी के एकदम किनारे पर था और किसी नशे में धुत आदमी की तरह लड़खड़ाता हुआ चल रहा था। मैं जल्दी से नीचे भागा, मैंने उसे कुछ कपड़ों से ढका और यहाँ तक ले आया। मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ मिस्टर होम्स, अपनी सारी क्षमताओं का उपयोग करो और हमारी बस्ती से इस अभिशाप को हटाने के लिए जो भी कर सकते हो वो करो। यहाँ जीवन अब असहनीय होता जा रहा है। पूरी दुनिया में तुम्हारी ख्याति है, तो क्या तुम हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते? मुझे पूरा यकीन है कि मैं कर सकता हूँ स्टैकहर्स्ट। तुम अभी मेरे साथ चलो और इंस्पेक्टर तुम भी आओ। देखते हैं कि क्या हम इस हत्यारे को पकड़ सकते हैं। बेहोश मर्डॉक को मेरी नौकरानी के पास छोड़कर हम तीनों खतरनाक लगून में चले गए। किनारे पर घायल आदमी द्वारा छोड़े गए तौलिए और कपड़ों का ढेर था। मैं पानी के किनारे पर धीरे धीरे चलने लगा और मेरे दोस्त मेरे पीछे थे। अधिकतर जगह पर पूल काफी उथला था, लेकिन जहां पर बीच घूमता था वहां चट्टान के नीचे ये ज्यादा गहरा हो जाता था। यही वो जगह थी जहां कोई भी तैराकी करने वाला स्वाभाविक रूप से जाता था, क्योंकि ये एक साफ और सुंदर हरा भरा पूल था। चट्टान के बेस पर बड़े पत्थरों की एक पूरी लाइन थी और मैं नीचे पानी में करीब से देखते हुए उनके साथ साथ आगे बढ़ता जा रहा था। जब मैं पूल के सबसे गहरे और सबसे शांत हिस्से में पहुंचा तो मुझे वो चीज मिल गई जिसकी मुझे तलाश थी और मैं जीत भरे स्वर में चिल्लाने से खुद को रोक नहीं पाया। मैंने एक सीटी बजाई और फिर जोर से अपने साथियों से कहा, मुझे मिल गया, ये सायनिया है, सायनिया। शेर के सिर के बाल देखो जरा। जिस अजीब चीज की तरफ मैंने इशारा किया था वो वास्तव में ठीक वैसी थी जैसे शेर के सिर के बाल होते हैं। पानी की सतह से करीब तीन फुट नीचे एक चट्टानी हिस्से पर वो पड़ा हुआ था। देखने में वो बड़ा ही अजीब दिख रहा था। पीले बालों और चांदी के रंग की धारियों वाले एक हिलते हुए बालों वाले प्राणी की तरह। ये धीरे धीरे फैल और सिकुड़ रहा था। मैंने फिर से कहा, ये काफी नुकसान कर चुका है, लेकिन अब इसका टाइम खत्म हो गया है। मेरी हेल्प करो स्टैकहर्स्ट, चलो इस हत्यारे को हमेशा के लिए खत्म कर दें। उस कगार के ठीक ऊपर एक बड़ा सा पत्थर था और हमने उसे तब तक आगे धकेला जब तक वो पानी में नहीं गिर गया।
पानी के छींटे उड़ाता हुआ वो पत्थर सीधा उस प्राणी के ऊपर जा गिरा। लहरें शांत होने के बाद हमने देखा कि उसके नीचे से पीले बालों का एक हिस्सा बाहर निकला हुआ था, जो दिखा रहा था कि हमारा टारगेट उस चट्टान के नीचे दबकर दम तोड़ चुका था। पत्थर के नीचे से एक गाढ़ा तेल जैसा पदार्थ निकला और उसने आसपास के सारे पानी को दूषित कर दिया। फिर ये धीरे धीरे सतह पर आ गया। इंस्पेक्टर चिल्लाया, ये बहुत ही हैरान कर देने वाली चीज़ है। आखिर ये थी क्या बला, मिस्टर होम्स? मैं अपना पूरा जीवन इसी इलाके में रहा हूँ, लेकिन मैंने ऐसी कोई चीज़ कभी नहीं देखी। ये शायद इस इलाके से संबंधित नहीं था। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, ये शायद ससेक्स के इलाके के लिए अच्छी बात है। हो सकता है तेज दक्षिणी पश्चिमी हवा इसे यहाँ ले आई हो। फ़िलहाल के लिए खतरा टल चुका है। तुम दोनों मेरे घर चलो और मैं वहीं पर तुम्हें इसके बारे में सब कुछ बताऊँगा। जब हम मेरी स्टडी में वापस आए तो हमने पाया कि मर्डॉक अब थोड़ा ठीक हो रहा था। हालाँकि उसका दिमाग अभी भी थोड़ा धुंधला धुंधला सा था। जब भी उसे तेज दर्द उठता था तो वो उससे उबर नहीं पा रहा था। उसने किसी तरह से हमें ये समझाने की कोशिश की कि उसे जरा भी अंदाज़ा नहीं था कि उसके साथ हुआ क्या था, सिवाय इसके कि चलते चलते अचानक उसे बहुत तेज दर्द होने लगा था। मैंने एक छोटी सी किताब उठाते हुए कहा, ये वो किताब है जो उस चीज़ पर रोशनी डालती है जो शायद हमेशा के लिए एक रहस्य बनी रह जाती। प्रसिद्ध लेखक जे जी वुड ने इसे आउट ऑफ़ डोर्स कहा है। वुड खुद इस भयानक प्राणी के साथ मुठभेड़ होने के बाद मरने के एकदम करीब पहुँच गए थे, इसीलिए उन्होंने पूरी समझ और गहराई के साथ ये आर्टिकल लिखा। हमारे अपराधी का पूरा नाम है सायनिया कैपिलाटा और ये कोबरा के काटने जितना घातक और उससे भी ज़्यादा दर्दनाक हो सकता है। मैं आपको इस किताब का ये हिस्सा पढ़कर सुनाता हूँ, सुनिए। यदि कोई तैराक भूरे रंग के बालों और रेशों का ढीला गोल सा समूह देखता है, जो एक चांदी के रंग के कागज़ से जुड़े शेर के सिर के बालों के बड़े हिस्से जैसा दिखता है, तो उसे तुरंत सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि ये एक बहुत ही खतरनाक प्राणी है और इसका नाम है सायनिया कैपिलाटा। तो देखा आपने दोस्तों, क्या ये वर्णन हमारे इस रहस्यमयी समुद्री जीव का बिल्कुल सटीक वर्णन नहीं कर रहा है? इसके आगे लेखक ने केंट के समुद्र तट के पास तैरते समय इस जीव से अपनी मुठभेड़ के बारे में बताया है। उसने देखा कि इस जीव के करीब करीब अदृश्य जैसे बाल थे जो पचास फीट दूर तक पहुँचते थे और इसके केंद्र से उस घेरे के भीतर जो भी आता था उसकी जान को पूरा पूरा खतरा होता था। इसने जे जी वुड के लिए दूर से भी गंभीर समस्याएं पैदा कर दी थीं। इसके बारे में वुड ने लिखा है, इन असंख्य निशानों ने मेरी त्वचा पर हल्की लाल रेखाएं छोड़ दी, जो करीब से देखने पर छोटे छोटे धब्बों या मोतियों में बदल गईं। इनमें से हरेक में ऐसा दर्द होता था जैसे कोई गर्म और जलती हुई सुई मेरी नसों में चुभ रही हो। कुछ देर के बाद मुझे अपने सीने में तेज दर्द महसूस हुआ, जैसे किसी ने मुझे गोली मार दी हो। बीच बीच में कभी कभी मेरे दिल की धड़कन रुक जाती थी। फिर अचानक छह या सात बार दर्द होता था और वो दर्द ऐसा था जैसे वो मेरी छाती को फाड़ देना चाहता हो। इतना कहकर मैंने वो किताब इंस्पेक्टर को थमा दी। मैं ये किताब आपके पास छोड़ रहा हूँ इंस्पेक्टर, और अब इस बात में कोई शक बाकी नहीं रह गया है कि मिस्टर मैकफरसन, उनके कुत्ते और मिस्टर मर्डॉक के साथ जो भी हुआ वो इसी अपराधी ने किया था। ये सुनकर इयान मर्डॉक के चेहरे पर एक कड़वी मुस्कुराहट आ गई। चलो, इससे कम से कम मेरा नाम तो हट गया। अब आप लोग मेरे ऊपर तो शक नहीं करेंगे। मैं इसके लिए आप लोगों को दोष नहीं देता इंस्पेक्टर और मिस्टर होम्स, लेकिन शायद अपने दोस्त के भयानक भाग्य के बारे में बताकर मैं गिरफ्तारी से बच सकता था। नहीं मिस्टर मर्डॉक, मैं पहले से ही जांच कर रहा था और अगर मैं सुबह के नाश्ते के तुरंत बाद बाहर चला गया होता तो शायद मैं आपको इस भयानक अनुभव से भी बचा सकता था। लेकिन आपने इसका पता कैसे लगाया मिस्टर होम्स? मैंने बहुत कुछ पढ़ा है और छोटी से छोटी बात भी मुझे याद रहती है। मैकफरसन ने मरते हुए जो कहा था, शेर के सिर के बाल, ये शब्द मेरे दिमाग में बस गए थे और मुझे पता था कि मैंने इसे किसी न किसी रेफरेंस में ज़रूर देखा था। अब जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये रेफरेंस इस अजीब प्राणी को पूरी तरह से वर्णित कि जब मैकफरसन ने इसे देखा तो वो पानी में तैर रहा था, तो वो पानी में तैर रहा था और उसने इस फ्रेज का उपयोग हमें इस प्राणी के बारे में चेतावनी देने के लिए किया था जो आखिरकार उसकी मौत का कारण बना। मर्डॉक ने धीरे से उठते हुए कहा, फिर भी कुछ चीजें ऐसी हैं मिस्टर होम्स जो मुझे आपको बतानी चाहिए, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप किस चीज की जांच कर रहे थे। मैं आपके सामने स्वीकार करता हूं कि मैं उस लड़की से प्यार करता था, लेकिन जब उसने मेरे दोस्त मैकफरसन को चुना तो मैं तुरंत पीछे हट गया। मेरी सिर्फ एक ही इच्छा थी कि किसी भी तरह से वो लड़की खुश रहे। मैं उनके बीच से दूर हट जाने और उन्हें एक साथ रहने में मदद करने के लिए पूरी तरह से तैयार था। मैं अक्सर उनके बीच संदेशों का आदान प्रदान किया करता था, क्योंकि मैं उन दोनों के ही करीब था और उन दोनों को बहुत ही चाहता था।
इसीलिए मैंने मिस बेलामी को अपने दोस्त की मौत के बारे में बताने की जल्दी की थी, क्योंकि मुझे डर था कि कोई और उसे अचानक अगर बताएगा तो वो थोड़े हृदयहीन तरीके से बता सकता है और उससे वो बहुत ही दुखी हो जाएगी। मैं मिस बेलामी को दुखी नहीं देखना चाहता था। मिस बेलामी ने ये बात आपको इसलिए नहीं बताई क्योंकि वो हमारे रिश्ते के बारे में आपको नहीं बताना चाहती थी। अगर आप उस बात को अस्वीकार कर देते तो उसका खामियाजा मुझे भुगतना पड़ता। अब अगर आपकी अनुमति हो तो मैं द गेबल्स पर वापस जाने की कोशिश करूंगा। मुझे सचमुच थोड़े आराम की ज़रूरत है। स्टैकहर्स्ट ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और कहा, जो हुआ उसे भूल जाओ मर्डॉक, और मुझे भी माफ़ कर दो। अब से हम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान गए हैं। फिर दोस्ताना तरीके से हाथ मिलाकर वे दोनों वहां से चले गए। इंस्पेक्टर अपनी बड़ी शांत आंखों से मुझे देखता रहा। आखिरकार उसने कहा, आपने ये कर ही दिखाया मिस्टर होम्स। मैंने आपके बारे में सुना तो बहुत था, लेकिन कभी उस पर यकीन नहीं कर पाया था। लेकिन आज अपनी आंखों के सामने आपकी काबिलियत को देखकर उसे सलाम करने को जी चाहता है। आप वाकई में अद्भुत हैं। मैंने थोड़ा शर्मिंदा होते हुए उसे कहा, असल में मैं आपकी तारीफ के काबिल नहीं हूं इंस्पेक्टर। मैंने इस मामले को समझने में बहुत देर कर दी और ये भी एक तरह का अपराध ही कहा जाएगा। लेकिन मुझे सिर्फ एक बात से वो सारा कंफ्यूजन हुआ। अगर मैकफरसन की लाश पानी में मिली होती तो मैं इस संभावना को नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। मेरा ध्यान सबसे पहले इसी बात की तरफ जाता कि ये सायनिया कैपिलाटा हो सकता था, लेकिन असल में वो उसका तौलिया था जिसने मुझे गलत रास्ते पर डाल दिया। मैकफरसन ने अपने शरीर से पानी सुखाने की जहमत नहीं उठाई थी। इसी से मुझे लगा कि वो पानी में गया ही नहीं और इसीलिए पानी के किसी प्राणी के हमले की बात मेरे दिमाग में आई ही नहीं और बस यहीं पर मुझसे गलती हो गई। और हाँ इंस्पेक्टर, यहाँ पर मैं आपको अपने मन की एक बात और बताना चाहूँगा। जब मैं एक्टिव तौर पर यह काम करता था तो मैं आप लोगों को यानी पुलिस ऑफिसर्स को बहुत बुरी तरह से चिढ़ाया करता था, इस बात के लिए कि वो कितना धीमा सोचते हैं, खास करके स्कॉटलैंड यार्ड के इंस्पेक्टर्स को। और सच कहूँ तो मुझे इस काम में बहुत मज़ा भी आता था। लेकिन आज मैं आपके सामने ये बात स्वीकार करता हूँ कि सायनिया कैपिलाटा नाम के इस प्राणी ने उन सारे पुलिस ऑफिसर्स का और स्कॉटलैंड यार्ड के अधिकारियों का बदला मुझसे ले लिया है। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। जल्दी ही।